जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं digestive enzyme syrup के बारे में इस syrup का उपयोग कहां किस बीमारी की समस्था में किया जाता है डॉक्टर के दौरा किन किन रोगों में या कौन सी परेसानी होने पर डॉक्टर के दौरा digestive enzyme syrup का डोज क्या होता है इसके side effect क्या होता है यह पूरा detail से जो परेसानी होती है उसमें इस syrup का उपयोग डॉक्टर के दौरा मरीच को करने के लिए दिया जाता है जैसे किसी ब्यक्ति को in-digestion की समस्या होती है तो डॉक्टर के दौरा यह syrup दिया जाता है जैसे अपाचुस को हो रहा हो खाना नहीं पच रहा हो उस condition में डॉक्टर के दौरा यह syrup दिया जाता है जिसे आप गैस बनना भी कह सकते हैं पेट फूला हुआ रहता है और गैस पास होता रहता है इस condition में भी डॉक्टर के दौरा यह syrup दिया जाता है जैसे कोई पेसेंट है उसे starch का digestion नहीं हो रहा हो तो उस condition में यह syrup का उपयोग किया जाता है chemistry complication मतलब इस टमख में कई बार inflammation हो जाने पर abdominal swelling आ जाने पर तो इस condition में डॉक्टर के दौरा यह syrup दिया जाता है और इस syrup का उपयोग कई बार मरीजों को जो हिचकी आता है तो उस हिचकी को रोकने के लिए यह syrup दिया जाता है और इस syrup का उपयोग जैसे खाना नहीं पचप हमारा पचता नहीं है तो उसकी वज़ा से हमें बहुत सारी तकलीफ हैं देखनी पड़ती हैं बहुत सारी समस्या आज हो जाता है तो उस समस्या को दूर करने के लिए डॉक्टर के द्वारा यह syrup दिया जाता है और इस syrup का उपयोग जैसे कि अगर किसी का कोई खाना खा रह और दूबला पतला हो तो उसे बेट गेन यानी उसकी वज़न बढ़ाने में यह syrup काफी अच्छा मदद करता है चलिए अब हम इसके डोज के बारे में आपको बताते हैं जैसे कि जो डोज होता है वो डॉक्टर मरीज की इस्तिती और उसकी कंडिसन बीमारी को देखते तो ज़ए तो डॉक्टर इसे सुबा और साम पेस्क्राइब करते हैं ददद सेमल सुबा और साम और जो इसका डोज होता है डॉक्टर मरीज की इस्तिती और उसकी कंडिसन को देखते हुए फिर अपने हिसाब से इसका डोज कल्कुलेट करके बताते हैं यह syrup खाना खाने के बाद तुरंत यह syrup लिया जाता है वैसे तो इस दवा का कोई side effect देखने को नहीं मिलता है लेकिन फिर भी कुछ लोगों को इसका अगर कोई इस दवा का overdose की मातरा में ले रहा है तो उसे नोजिय की समस्या हो सकती है dehydration की समस्या हो सकती है constipation की समस्या हो सकती है तो यह डॉक्टर या फार्मासिष्ट से संपरक जरूर करें फिर कोई दवा लें